ये है अगस्त क्रांति राजधानी, आज सजाई गई है, जबरदस्त तरीके से इसको सजाया गया है। आपको हम दिखाते हैं कि किस तरीके से इस राजधानी को सजाया गया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं इंजन को भी सजाया गया है। और एक और चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा कि आज एक खास मौका है। खास मौका क्यों है? खास मौका इसलिए है क्योंकि ये ट्रेन आज़ादी की रेलगाड़ी बोली जा रही है। देश में अलग-अलग जगहों से इस तरीके की 75 ट्रेनें चलाई जा रही हैं क्योंकि आज़ादी का अमृत महोत्सव मनाया जा रहा है। यहाँ पर Railway के कर्मचारी हमारे साथ हैं, आइए उनसे बात भी करेंगे कि आखिरकार ये जो सजावट की गई है ये किस तरीके से महत्वपूर्ण है। भाई साहब, क्या नाम है आपका?
मेरा नाम Suresh Kumar loco pilot passenger Nizamuddin.
तो ये इस ट्रेन को आप चला रहे हैं?
नहीं, इसके लिए तो कोटा के ड्राइवर आएंगे, वो चलाएंगे। हम तो इनको यहाँ प्लेस कराई है गाड़ी हमने।
तो ये जो सजावट की गई है किस लिए की गई है?
ये आज़ादी का अमृत महोत्सव मनाया जा रहा है, पिचहत्तर साल हो गए हैं उसके उसके उपलक्ष्य में इस गाड़ी का को मतलब चलाया जा रहा है, इसलिए इसकी सजावट की गई आज ताकि हम लोगों को याद रहे कि हम आज़ाद हुए हैं। आज़ादी की हमारी एक निशानी है ये।
आजादी की निशानी है। यहाँ पर कुछ और लोग हैं। भाई साहब, क्या नाम है आपका?
राकेश कुमार मीना।
तो राकेश जी, क्यों महत्वपूर्ण है ये सजावट?
ये सर आज़ादी की वजह से ये ट्रेन का संचालन किया था, उसकी वजह आज़ादी की खुशी के माहौल का वो है, खुशी का माहौल।
तो यहाँ पर आप समझिए, अगस्त क्रांति राजधानी, अगर हम इसकी बात करें तो एक महत्वपूर्ण घटना को यह दिखाती है। क्या दिखाती है? यह दिखाती है कि जब महात्मा गांधी ने आह्वान किया था अंग्रेजों भारत छोड़ो, उसी की याद में ये ट्रेन चलाई गई थी। अगर हम उस घटना की बात करें तो 8 अगस्त 1942 को ग्वालियर टैंक मैदान में मुंबई में एक बड़ी सभा का आयोजन हुआ था, जिसमें महात्मा गांधी ने अंग्रेजों के लिए कहा था अंग्रेजों भारत छोड़ो। तो एक भारत छोड़ो आंदोलन की नींव पड़ी थी और उसके नाम पर ही इस ट्रेन को शुरू किया गया, अगस्त क्रांति राजधानी बोलते हैं। और इसके रैक की अगर हम बात करेंगे तो ये रैक भी बदला जा चुका है। ये तेजस का रैक है, यानी जो तेजस ट्रेन आप चलते हुए देखते हैं उसका रैक है। और यहाँ पर इसकी जो सजावट है वो खास मायने रखती है। मायने इसलिए रखती है क्योंकि जब हम आज़ादी की बात करते हैं तो 75 साल हो चुके हैं। और यहाँ पर कुछ लोग भी हैं जिनसे हम बात करेंगे। आपका क्या नाम है और ये जो सजावट है इसको देखकर आपको क्या आता है दिमाग में, ख्याल क्या आता है?
कि कुछ स्पेशल डे है आज। मेरा नाम वंदना रस्तोगी है फ्रॉम सूरत।
तो आप जा रहे हैं, तो इस सजी सजाई ट्रेन में आप जाएंगे तो अंदर से किस तरीके की फीलिंग आ रही है, क्या लग रहा है आपको?
हाँ हम लोग जा रहे हैं।
बहुत एक्साइटेड फीलिंग है और स्वतंत्र भारत की बहुत अच्छी फीलिंग है।
बहुत अच्छी फीलिंग आ रही है, एक्साइटेड हो रहे हैं बहुत ज़्यादा।
तो यहाँ पर जो,
स्वतंत्र।
We are proud.
अच्छा आप बात करना, क्या नाम है आपका?
मेरा नाम विवेक रस्तोगी इनकार्टमेंट हम भी जा रहे साथ में।
तो विवेक जी, आप भी जा रहे हैं? तो ये जो सजी सजाई ट्रेन है क्या कहेंगे देश के लोगों को कि क्या हम लोगों को याद रखना चाहिए?
देश के लोगों के लिए यही मैं कह कहना चाहूँगा कि हम हमारे देश को ऐसे ही सजा के रखो, हमेशा भाईचारे से रहो और देश को ऐसे ही सजा के रखो। ये तो बहुत उन्नति करेगा, बहुत आगे जाएगा नरेंद्र मोदी जी के साथ स्पेशली मैं ये भी बोलूँगा। Thank you.
तो यहाँ आप समझिए कि तमाम लोग हैं जो कहीं ना कहीं जो ये काम किया जा रहा है उसकी तारीफ करते हैं। आप भी कुछ कहना चाह रहे हैं? क्या नाम है आपका?
हाँ मीना अग्रवाल नाम है मेरा और कई बार मैंने ट्रेनों में सफ़र किया है पर जो राजधानी में फैसिलिटी दी जाती है साफ़ सफ़ाई की और उसकी सब की वो बहुत काबिल तारीफ़ है। हम तो चाहते हैं देश भर में ऐसी ही ट्रेनें चलाई जाए सब जगह।
तो राजधानी से आप खुश हैं?
बहुत खुश हैं। और आज की सजावट देख के तो यही लग रहा है कि आज तो और क्लीन मिलेगा हम लोग को सब कुछ। बिल्कुल एकदम बढ़िया टिप टॉप मिलेगा। इसमें कोई शक वाली बात नहीं है बिल्कुल भी।
तो यहाँ पर आप समझिए रेल यात्री भी खुश हैं और यहाँ जो सजावट है वो अपने आप में एक कहानी बयां करती है, क्योंकि अगर हम इस ट्रेन की बात करें तो ये ट्रेन अपने आप में खास है। खास इसलिए है क्योंकि आज़ादी की रेलगाड़ी इसे बोला जा रहा है। देश के अलग-अलग हिस्सों में तमाम ट्रेनें चलती हैं जिनको कहीं ना कहीं आज़ादी की घटनाओं से जोड़कर देखा जाता है और उसमें से एक प्रमुख ट्रेन है यहाँ। और यहाँ पर हम आपको दिखाएंगे कि किस तरीके से पूरी सजावट की गई है। और ये तेजस का रैक है, मैं बार-बार कह रहा हूँ कि इसको बदला गया है, तेजस का रैक है, पिछले कुछ दिनों से इसको इसी तरीके से चलाया जा रहा है। और एक और चीज़ है इसमें, जब ये ट्रेन चलती है तो इसके दरवाजे ऑटोमेटिक तरीके से बंद हो जाते हैं। साथ ही साथ इसके अंदर की साज सज्जा की अगर हम बात करेंगे तो डिफरेंट है। और इसी ट्रेन को हम कह सकते हैं कि दिल्ली डिवीज़न ने चुना है कि आज़ादी का जो अमृत महोत्सव मनाया जा रहा है उसके सिलसिले में इसको हरी झंडी दिखाकर रवाना किया जाएगा, यानी इसको आज़ादी की रेलगाड़ी कहा जा रहा है। और यहाँ पर हम आपको दिखाने की कोशिश करेंगे कि किस तरीके से आगे फंक्शन किया जा रहा है। एक और चीज़ मैं आपको यहाँ पर बताना चाहूँगा, ये ट्रेन कहीं ना कहीं याद दिलाती है कि जो अंग्रेज़ों का शासन था उससे कैसे मुक्ति पाई गई, क्योंकि अंग्रेज़ों भारत छोड़ो की जब बात कही गई, खासतौर पर महात्मा गांधी ने जब आह्वान किया कि ग्वालियर टैंक से, और उसके बाद जो लहर उठी पूरे देश के अंदर वो एक अभूतपूर्व लहर थी और उसी को याद करने के लिए हम कह सकते हैं इस ट्रेन को सजाया गया है। और ये जो सजावट है ये कहीं ना कहीं याद दिलाती है कि आज़ादी की एक कीमत होती है। तो आज़ादी पाना आसान नहीं है और जब आज़ादी मिल चुकी है तो देश को आगे बढ़ना है, तरक्की करनी है। कैमरामैन डी के शर्मा के साथ सिद्धार्थ, NewsStation, दिल्ली।